मैं हूँ प्रवीन सर और मैं इस वीडियो में आप लोगों से डिस्कस करने जा रहा हूँ question number 28 of chapter admission of a partner from the book T.S. Greval edition है 2024 ये question number 28 कुछ इस तरह से है बच्चों आपको दो partners given है जिनके नाम है Ram and Mohan Ram and Mohan ये दो partners हैं जो आपस में profit share करते हैं इन्दा ratio 3 is to 2 इन्होंने सोहन को नया partner बनाया one for share के लिए अब सोहन जो है ये following assets लेकर आया for his capital and goodwill अब वो assets क्या के लेकर आया बच्चों वो stock लाया है रुपीज 60,000 का वो debtors लाया है रुपीज 80,000 का वो land लाया है रुपीज 1,00,000 का और वो plant and machinery लेकर आया है रुपीज 40,000 का यानि वो total जो assets लेकर आया है वो है 2,80,000 for the share of capital and goodwill उसके आने पर जो पूरे firmigoodwill value करे गई थी वो थी रुपीज 6,00,000 अगर firmy goodwill 6,00,000 है तो सोहन के हिस्से goodwill हो जाएगी बच्चो रुपीज 6,00,000 का 1,4 यानि की रुपीज 1,50,000 अब वो total assets लेकर आया है 2,80,000 जिसमें से 1,50,000 अगर उसके goodwill के हैं तो इसका मतलब बचावा रुपीज 1,30,000 उसके हिस्से की capital है इत्ती बात clear बच्चो आपसे कहा गया है question में कि necessary entries pass करें आपको फिर फर्दर दो case दे रखें है conditions दे रखें है condition 1 में कहा गया है कि partners goodwill का पैसा withdraw नहीं करेंगे और दूसरे case में कहा है कि partners goodwill का आधा पैसा withdraw कर लेंगे ठीक है बच्चो आपको necessary entries pass करनी है in the books of the firm तो आईए बच्चो entries कैसे बनाई जाएंगी देख लेते हैं सबसे पहले बच्चो नया partner जो भी access लेकर आया है उनको debit कर दीजिए यानि stock को debit करिए ठीक है बच्चो debtors को debit करिए stock account debit debtors account debit land account debit plant and machinery account debit आप लोग पूरे नाम लिखी का बच्चो और credit करिए सोहन के capital को और premium for goodwill को तो stock में लिखेंगे बच्चो हम 60,000 debtor में लिखेंगे 80,000 land में लिखेंगे 1,00, और plant and machinery में लिखेंगे 40,000 capital में लिखेंगे सोहन का 1,30,000 premium for goodwill में लिखेंगे 1,50,000 ठीक है बच्चो ये entry बन गई हमारी capital और premium लाने की by the new partner instead of cash और bank हमने ये सारी asset debit कर दिया जो जो वो लेकर आया था अगली entry में हमें premium for goodwill account को debit करना है ठीक है बच्चो और राम और मोहन के capital account को credit करना है आप लोग पूरे पूरे नाम लिखेगा बच्चो और proper journal का format बना के लिखेगा अब यहां पर partners के sacrificing ratio की कोई information नहीं है तो ऐसे में यही माना जाता है कि जो partners हैं वो अपने पुराने ratio में ही sacrifice कर रहे है जो की 3 is to 2 तो 1,50,000 को 3 is to 2 के ratio बाट दिया गया बनेंगी case 2 में बच्चो ये entry और ये entry ये दोनों entries बनेंगी यानि case 1 और case 2 में दोनों entries बनाई जाएंगी बस case 2 में जो extra entry बनाई जाएगी वो premium का पैसे withdraw करने की बनाई जाएगी जैसे ही question में कहा था उन्होंने premium का आधा पैसा withdraw कर लिया है तो राम और मोहन दोनों को debit करिएगा इन दोनों के capital account को case 2 की extra entry है बच्चो case 2 में तीनो entries बनेंगी case 1 में केबल ये दो entries बनेंगी शुरू की दो तीसरी entry केबल case 2 के लिए बनाई जाएगी क्योंकि इसमें कहा है कि उन्होंने premium का आधा पैसा withdraw कर लिया तो जिसको 90 मिला था वो 45,000 withdraw कर लेगा जिसको 60 मिला है वो 30,000 withdraw कर लेगा और cash में आ जाएगा रुपीज 75,000 ये entry बन गए बच्चो प्रीमियम के पैसे को withdraw करने की टीक है बच्चो और इस तरह से हमारा ये question complete हो गया बस इस question में जो नई चीज थी वो ये थी कि नया पार्टनर इस बार अपनी जो capital और goodwill है उनके लिए cash न अलाके वो सारी assets लेके आया है तो instead of debiting cash और bank account हमने वो सारे asset को debit कर दिया जो जो वो लेकर आया था ठीक है और premium को और उसकी capital account को credit कर दिया फिर premium को हमने उनके sacrifice ratio बाट दिया old ratio को ही sacrifice ratio मानते हुए और case 1 में तो यही दो entries बनेंगी case 2 में दो entries के इलावा तीसरे entry और बनाई जाएगी जब वो आधे premium के पैसे को withdraw कर रहे है चीक है बच्चो तो इस तरह से हमारा ये question complete हो गया